आप देख सकते हो इसका जो बोन साइज है देखिए सब कहीं पे भी गिरानी मतलब निशे से पूरा सेटिंग हो गया आज समलोग सेर फिट की हाइट पे है तो यह वेराटी आपके आपके यहां समलोग अलग अलग कंपोनी की काफी सारी लगी तो इसके कंपेरिजिन में आपको अजसा क्या होने का जो है साइज है वह बहुत बढ़ी आए देखिए नदिक नदिक पांडी लगती है फ्ला टींडा भी निशे से उपर तक लगा और अभी तक इतने फल लगे फिर फोदा निशे से लगके पूरा हरा है तहीं पे जो दूसरी काफी सारी वेराइटी हम देखते तो नि इम्मुनिटी पावर एकदम स्ट्रॉंग है बहुत स्ट्रॉंग है और आज आपके खेत में इसा कभी आपने देखा है कि निशे से लेकि इतना सेटिंग हुआ हो नहीं अभी तक तो कोई मतलब कोई वान में मैंने अभी तक देखा नहीं है इसलिए मैं बहुत अच्छा है तो निशे से अभी तक आपने कोई वान में ऐसा देखा ही नहीं कि इस तरह से सेटिंग हो सकते है बॉंड जो है इसके हो सकते है नहीं इसके जैसा कोई वान होई नहीं सकता तो आप किसानों को कोई मेंसिज देना साथ है तो क्या बताएंगे मैं किसान बहें को यह बताना बहुत बढ़ी आवान है अगर आप लगाना चाहते हो अगले साल से तो ट्रायल बेस पर लगा सकते हो नहीं तो बहुत बढ़ी आवान है मैंने अभी तक एक ही बैग लगाई है आगे से पूरा का पूरा मेरा जो खेत यही काल गो अब आप प्रांची गोल्डी 333 लगाएंगे लेकिन अभी भी जो आपको इसको अभी बढ़ाना और एक नंबर करना है तो इसमें विटारा आती है विटारा इसके उपर स्प्रे कर प्रांची निकले ना पूरिया तो उससे सम्हलों को अभी भी इसमें फॉल फुल बढ़ेंगे लास्ता करा रहेगा और हो सके तो इसमें जीवरस आता है जीवरस बेक्ट्रिया वह भी एक बर देना खाट के जगह एक करो जीवरस बेक्ट्रिया ने केष्वा बनाता है आप काफी सारी जगह पे अज हमारे औरंगा साइड है पद्मा कर करके तो आज हमने कल उसके साथ बात हुआ था पद्मा करके साथ तो उसने बताया के नरेज भी या मेरे खेत में लोग का आज कपास देखने आ रहे है आपकी वेराइटी एसपोर्ट है एक नंबर है लेकिन अब बता रहे हैं पंदरा बिस टिंडे बन गए और पच्छे से अच्छी एफ्लावरिंग है और जो इसे पोदा खुला है तीन फीट की दूरी पे तो उसमें डेट सो है तो अभी भी इसके साथ बात प्रवेंट भाई के साथ बात हुआ था तो अब आपको उसने क्या बत अज था कि एसा मतलब कोई प्रोडेक्ट नी उच करा था उसका वाप उच करने लगा तो सिफ खाट एक ही बार देया हुआ एक ही बार देया हुआ तो बहुत आप उन गिनने सकते थे पेड़ के नीचे कितना कॉंट्रोल निकालेगा ऐसा बताया था वो बोले मैं निकाल कम से कम ज्यादा तो फिर वो ले भी सकते ज्यादा आप आपने उसके साथ बात किया तो आपको भी कॉंफिड़न हुआ के नहीं याज ये सर गुजराच से आया है और आज आप लोगों को समर्दों के प्रांची गोल्डी 333 अब जो वेस्पोट भी आने वाल हो भी प्रां के दिखना सरू हो जाता है यह हमारी वेराइटी के सबसे अच्छी खासियत है और प्रतिकारा कैसी है को बिबार लगती ही नहीं है मालूम ही नहीं पड़ता साथ तो सुन्दर जी आप बताओ क्यूंके आपने काव में दिया तो आप तो समर्दों को हमारी गुजराती भी जानते हो तो आपको यह कैसा लगा आज भी डिसा तुमें आपका आमारे गाव में स्वागत करते हैं धन्यवाजी जैसे कि यूटूब के माद्यम से आप्साम आप से मेरा परिशे हो गया और तब से मैं इस वराइडी का दिवाना हो गया तो यहें कोई इसा एकिन महीं करत कि बाई सोचल मीडिया के माध्यम से किसी पर भरोसा करना लेकिन मैं एक गुजराती होने के नाते से आप पर येकिन किया और मैंने ये बीज मेरे गाउ में दी साथ में मैंने भी लगाया गुजरात से निजर से लाया था तो इस वराइटी के बारे में अगर बताया जाए तो इसके जमीन से थल से लेकर जो शाकाहे निकलती है वो सबसे बेहतरी मुझे अच्छी लेगी क्यूंकि वहां से लेकर अगर देखा जाए तो पोधा किसी किसी के खेत में तो इत्ता मुझे से बढ़ता है एक ब्रैंच से लेके लेकिन इसमें जो नीचे से जो निकलते हैं चार ब्रैंच की जो एक ब्रैंच में 25 से 20 तक के बॉल आ जाते है उसमें और रहते बाद के जड़ा है तो जब भी किसान इसको देखेगा तो यह यहर ग्रीन लगेगा फ्लोट हरा भरा लगता है किसी को पता भी नहीं चलता कि यह भीमार है या नहीं है लेकिन सबसे अच्छी बात है कि इसमें बॉल भोती बढ़िया तरह से लगते हैं यह मुझे बहुती बढ़िया तो आप आपने जो सोशील मेलिया में हमारे नरस कुरुषी के अंदर यूट्यूग देखा तो काफी सारे लोगों को बतायों तो आपको उसका तज़ूर्बा के सारा के भरोसा करना से यह नहीं करना से यह लोग तरह-तरह की बात करते हैं आज काफी सारे किसान इस वीडिय रहेगी कि बिश्वास तो करना ज़रूरी होता है आदमी किसी को ठकता है तो सिर्प एक बार ठकता है लेकिन हमारा जो नरेश भाई है किसी ने एक बार भी नहीं ठगा मैं पहले ही बात पे इनके साथ मिल जूलकर इस प्लाट्स को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है कि बात इनकी कुछ दमकी थी और उस पे ये काबिले तारिप खड़े हो गए है। तो मैं किसान भाहिव से गुजारिश यही करूंगा कि आप भी अपने खेत में ये वराइटी लगाईए। एकिनन के तोर पे आप ट्रायल बेश लगाईए। अगर पुरा विश्वास ही करना है तो पुरा का पुरा खेत लगा दीजे। आपको आपके खेत में बहुत ही बड़िया तरीके से फसल आएगे और आपका जो दिन चरिया होता है वो बहुत ही बड़िया गुजारिश चल सकता है। तो आपने लगा या उसके बाद काफी बारा आपने हमें तस्विर भी बेजी के ऐसे इसे सी कुषन है। तो हमारी वहां से हमने आपको उल्यूसन दिय तो आप उससे भी संतुष हो। बेलकुल, बेलकुल, 100% मैं इस बात से संतुष हूँ, कि जैसे मैंने आपके साथ फोन पे बात किया कि भाई, जीवरस का प्रयोक किजे, और मैं मेरे गाउ से निजर यहां 25 किलो मेटर दूर पड़ता है, मैं वहां गया जीवरस के साथ, कारबन जो आता है, क्या बोलते हैं, नहीं, उसके साथ, मतलब गूर्डने हो मिलाया, जीवरस के अंदर, तो वह साथ में प्रयोक किया, तो अगर अभी तो इनका खेत है, मैं मेरे खेत में लेके जाओंगा, तो मैंने उसको सिर्फ दो बार खाद दिया है, गाउ में खाद देने वाले 3-3, 4-4 बार देते, मैंन के उपर है, आपको देखना पड़ेगा कि भाई कहां पे कोन आदमी खेत के अंदर है, तो इस प्रकार के उसका भी बहुत बड़ा लाब होता है, तो मैं गुजारिस करूंगा कि आपके साथ, यूट्यूब के माद्यम से हो, प्रस्नल हो, किसान बाई जुड़े रहे, जु पैदावर लेने की, तो किसान के लिए समर्लोग आज काफी सारी वेराइटी आप ले रहाते हैं, लेकिन सल्हाकार नहीं मिलते हैं, और जो बियाना आप पहले पसंद अच्छा किया, फिर उसकी ट्रीटमेंट बहुत माहिने रखती है, तो हो हमारे यहां नरस्कुरुशी क तोन्योवज तोन्योवजर प्ल grote mathematания रखती हैं, तोन्योवजरा आपदी यहां सिवाना जाब करे लेकिन सारी तोन्योवजरrecht पी रहां से ईएесь स्टं़